हेलो एवरीवन, मेरा नाम जयप्रकाश है, SP CONTRUCTION में स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो हम जानेंगे, बहुत सारे व्यूअर का कमेंट था, सर जब हम घर बनाते हैं लोड बेयरिंग तो हम Slab डालते टाइम बीम लेना ज़रूरी है? तो दोस्तों ऐसा कुछ बात नहीं है, आप बीम लेना कोई ज़रूरी नहीं है। जब आप कम बजट में घर बनाते हैं तो हर जगह से आपको पैसा बचाना चाहिए। आप खाली पीली अपना बीम दे के लोड क्यों बढ़ाते हैं? लोड बेयरिंग में आपको बीम लेने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है छत को, और उसके ऊपर एक फ्लोर और बना सकते हैं, ऐसा भी कोई प्रॉब्लम नहीं कि उसके ऊपर आप एक फ्लोर नहीं बना सकते हैं। आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा इस वीडियो में कि जो पूरे छत में कहीं पर भी लटक बीम नहीं है, फ्लैट बीम Slab के अंदर लिया गया है। जो दीवार है, कभी भी हम फ्यूचर में अगर दूसरा फ्लोर बनाते हैं तो वहाँ पर एक आपको फ्लैट बीम दे देना चाहिए, जिसे एच बी बोलते हैं और पोर्ट बीम बोलते हैं। जब आप एच बी और पोर्ट बीम और फ्लैट बीम दे देते हैं जब आप Slab के अंदर, तो आप उसके ऊपर अगर फिर वापस से अगर दीवार चला के दूसरा फ्लोर बनाते हैं तो आपको वहाँ पे ऊपर का लोड वो कन्वर्ट कर लेता है और नीचे का लोड अलग से कन्वर्ट कर लेता है। तो ये ध्यान रखें, कभी भी आप घर बनाते हैं लोड बेयरिंग का आपके पास कम बजट हो तो आप Slab का load Bearing slab का स्फोरमेंट डिटेल आप इस हिसाब से बांध सकते हैं जो यहाँ पर आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो पूरा देखना, इसीलिए समझ आएगा। तो दोस्तों वीडियो चालू करने से पहले वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। चलिए दोस्तों वीडियो को चालू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा टोटल load Bearing slab है। यहाँ पर कहीं पर भी कॉलम नहीं प्रोवाइड किया है। टोटल 9 इंची की दीवार अंदर और बाहर टोटल 9 इंची की दीवार चलाई गई है और पूरा टॉप लेवल तक आया है। Slab का 6 इंची माइनस करके 10 फुट तक पूरा दीवार चलाया गया और 10 फुट दीवार चलाने के बाद यहाँ पे उसी दीवार के लेवल से पूरी सेंटरिंग हो गया है घर का। और सेंटरिंग करने के बाद इसके ऊपर में डिटेल का टोटल आपको स्टेप बाय स्टेप देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दीवार के ऊपर सारे बीम लिया गया है, जो फ्लैट बीम बोलते हैं और पोर्ट बीम बोलते हैं और एचपी बीम बोलते हैं। जो हमारा Slab के अंदर कंसल्ट हो जाता है उसी को हम फ्लैट बीम बोलते हैं और एचपी बीम बोलते हैं और उसको पोर्ट बीम बोलते हैं। तो हम एक ही बीम को तीन नाम से पुकारते हैं। और यहाँ पे टोटल जो बीम लिया गया है वो Slab के ऊपर नहीं है, वो टोटल आपका दीवार के ऊपर है, क्योंकि दीवार के ऊपर से फिर वापस दीवार आएगा तो आपका डबल भार होता है। तो उसको जैसे आप वहाँ पे हर दीवार पे आप ये प्रोसीजर कर सकते हैं जहाँ पे ज़्यादा आपको लोडिंग लगती है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, बाहर के दीवार पे नहीं करके अंदर के दीवार पे जो बीम लिया गया वहाँ पे कहीं कहीं 4 इंची की दीवार है, तो वहाँ पे अनिवार्य है आपको ऊपर बीम लेना, और नौ इंची की दीवार पे अगर नहीं लेते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है ऐसा कुछ। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत जगह नौ इंची की दीवारों पे नहीं है। और यहाँ पे हम बात करें गाले का स्टील का तो टूबे टोटल गाला है, क्योंकि टूबे देने से क्या होता है कि हमारे रूम की अगर लंबाई चौड़ाई ज़्यादा है तो हम टूबे देंगे तो हमारा चारों बाजू load Slab का कनेक्ट करता है चारों दीवार पे। इसलिए कभी भी जब लोड बेयरिंग घर बनाएं तो आप ज़्यादा करके टूबे गाला देने की कोशिश करें कि जिस कारण आपको चारों बाजू लोड कनेक्ट हो सकता है। तो लोड बेयरिंग घर में कभी भी आप ध्यान रखें कि आपको टूबे ही Slab देना है। वन वे कहाँ देना है, जहाँ पे पैसा जोगरे हो, जिसकी चौड़ाई पाँच फुट छः फुट तक हो, आठ फुट तक हो भी तो आप वन वे दे सकते हैं। लेकिन आठ फुट से ज़्यादा हो, दस फुट बारह फुट, तो उस गाड़े को कंपल्सरी आप load Bearing Slab बनाते टाइम टू वे करिए कि जिस कारण आपको चारों तरफ लोड लेगा। यहाँ पर आप गलती करके अगर वन वे देते हैं तो आपका Slab नीचे आने के भी चांस होता है। तो ये ध्यान रखें, कभी भी Slab बनाते टाइम आपको ये सब बातों को ध्यान देना है। उसके बाद हम बात करते हैं खर्चे का। तो लोड बेयरिंग घर में बहुत लोग बीम लेके अपना खुद का खर्चा बढ़ा देते हैं और उसके बाद भी हमारा दीवार के ऊपर लोड उसका बहुत ज़्यादा हो जाता है, वेट हो जाता है कि जिस कारण हमारे दीवार को भी डैमेज कर सकता है। load Slab का और बीम का पड़ेगा तो डैमेज भी कर सकता है। तो कभी भी आप ध्यान रखें, लोड बेयरिंग घर बनाएं तो आपको वहाँ पे बीम देना कोई ज़रूरी नहीं है। बीम कहाँ पे दी जा सकती है, जहाँ हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर होता है। फ्रेम स्ट्रक्चर के मतलब हमें बीम देने से फ़ायदा ये होता है कि हम कभी भी उस दीवार को निकाल के कहीं पर भी हम चेंज कर सकते हैं। फ्रेम स्ट्रक्चर में यही होता है एक फ़ायदा कि आप फ्यूचर में कभी कोई रूम को चेंज करना चाहते हैं तो आप उसे चेंज कर लेते हैं, लेकिन लोड बेयरिंग में ये पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि एक बार जो आप घर बनाएं वो सदियों तक रहती है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। लेकिन हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर में आपको अगर घर के रूम का लोकेशन नहीं पसंद आ रहा है, रूम छोटा दिख रहा है, कोई रूम को चेंज करना है तो सब कुछ फ्रेम स्ट्रक्चर में कर सकते हैं, लेकिन लोड बेयरिंग में आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो दोस्तों यहाँ पे आपने पूरे Slab को देखा कि जहाँ पे बीम नहीं है, तो बीम नहीं है तो आप ये भी समझ सकते हैं आपका खर्चा भी कम लगेगा। तो लोड बेयरिंग घर बनाते टाइम बीम नहीं बनाएंगे तो आपको Slab में खर्चा बहुत ज़्यादा, कम से कम तीस टका आपका बच जाता है। सपोज आपका Slab का खर्चा अगर एक लाख रुपया है तो आपका Slab सत्तर हज़ार में कंप्लीट हो जाएगा, तीस हज़ार रुपये बच जाएगा। अगर वहीं पे दो लाख है तो तीस दूना साठ हज़ार बच जाएगा, एक लाख चालीस हज़ार में आपका Slab हो जाएगा। तो क्या होता है, लोड बेयरिंग घर आप बनाएंगे तो आपका लो बजट है तो आप बनाएं। और बहुत लोगों की कमेंट था इस पे कि सर एक वीडियो लेकर आइए कि जो हम Slab load Bearing के ऊपर बनाएंगे तो वहाँ पे बीम लेना है कि नहीं। इसी कारण से मैं इस वीडियो को आप लोग को बीच में लेकर आया हूँ। बहुत सारे व्यूअर का रिक्वायरमेंट था। तो दोस्तों आप ये ध्यान रखें, इस वीडियो को देख के अपने घर के काम कर सकते हैं। अगर कोई भी सजेस्ट चाहिए तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि सर हम लोड बेयरिंग घर बना रहे थे, तो उसके हिसाब से हम आपको प्लानिंग करके दे सकते हैं कि आप इसी अनुसार से बनाओ कि जिस कारण आपको पैसा कम लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए सस्ता घर बनाने का, तो सबसे सस्ता घर कैसे बनाएं सीरीज चालू है, वहाँ पे जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से एक एक वीडियो फॉलो करिए कि जहाँ से आप अपना घर सस्ते से सस्ते बना सकते हैं, कम पैसे में बना सकते हैं और अपना घर बना के पैसे भी बचा सकते हैं। तो दोस्तों आजकल सबकी उम्मीद होती है कि घर बना के हम पैसा बचाएं, तो ऐसे टॉपिक्स पे बहुत सारी हमारी वीडियो आती है कि जो आपको बहुत मददगार होती है आपका पैसा बचाने में, घर बनाने में, क्वालिटी देने में। तो हर एक चीज़ की जानकारी आपको लेना चाहिए कि सस्ता से सस्ता घर कैसे बनाएं। तो दोस्तों जाइए आप वीडियो देखिए और वहाँ से आप अपना घर के लिए घर बनाने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप वीडियो देख के फॉलो करके घर बनाने की तैयारी कर सकते हैं। क्योंकि हमारे बहुत सारे व्यूअर ऐसे हैं कि जो हमको फॉलो करके अपने घर बनाने के लिए अपने सपनों को पूरा कर रहे हैं। इसलिए कि यही कहते हैं सर आपके वीडियो को जैसे हमारे अंदर घर बनाने की हौसला जागती है और हम घर बना रहे हैं। नहीं तो बहुत सारी ऐसी वीडियो आती है कि जिसमें हम लोग वीडियो देखने के बाद ही हम लोग को ये लगता है कि घर बनाए कि नहीं बनाए, कि जो लोग डर जाते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जाइए वहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे सस्ता घर कैसे बनाएं वीडियो चालू करिए, देखिए, अपना घर सस्ते से सस्ते बनाइए और घर बनाने का फुल मज़ा सस्ते में उठाइए। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, बाजू में बनी बेल आइकन की घंटी दबाइए जिससे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।